नाउ स्टूडेंट्स देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर, give five examples where the number of things counted would be more than six digit number. ठीक है, आपको ऐसे फाइव एग्जाम्पल देने जहाँ पर <clears throat> नंबर ऑफ थिंग्स, थिंग्स में वो चीजें हो सकती, कोई भी चीज हो सकती है, जैसे नंबर ऑफ कार्स हो सकता है, नंबर ऑफ स्टार्स हो सकता है, नंबर ऑफ चिल्ड्रन हो सकता है, नंबर ऑफ बुक्स हो सकता है। उनको जब काउंट किया जाए तो उनमें जो नंबर निकल के आए, उनमें जो नंबर ऑफ डिजिट्स हैं वो सिक्स से सिक्स डिजिट से मोर होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, आप भी दे सकते हो। तो पहला एग्जाम्पल लिया हमने यहाँ पर द पॉपुलेशन ऑफ छत्तीसगढ़ की जगह मैं उत्तर प्रदेश कर देता हूँ। क्यों? क्योंकि बच्चों उत्तर प्रदेश का मैंने आपको एग्जाम्पल पहले दिया हुआ है, करेक्ट। उत्तर प्रदेश का एग्जाम्पल मैंने आपको <laughs> दिया हुआ है, करेक्ट। वहाँ से आप थोड़ा सा रिलेट कर सकते हो। उत्तर प्रदेश का जब मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था लास्ट क्लास आपने जब करी होंगी लास्ट क्लासेस में, तो ये देखिए उत्तर प्रदेश की जो पॉपुलेशन थी, आपको याद नहीं करना, जस्ट मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो उत्तर प्रदेश की जो पॉपुलेशन निकल के आई थी वो 24 करोड़ 14 लैक्स मैंने आपको बताया था according to the census of 2011। तो यहाँ पर देखिए कितने डिजिट्स हैं, one two three four five six seven eight nine digits हैं, और नाइन डिजिट्स हैं यानी कि सिक्स डिजिट से मोर डिजिट्स आ रही हैं इसमें। तो यही है बस। अब आइए नेक्स्ट एग्जांपल, आपको टोटल फाइव एग्जांपल देने, मैंने बहुत सारे लिखे हैं, आप इसमें से कुछ भी लिख सकते हो। अब बताइए number of stars in the sky, भाई इसकी तो कोई गिनती ही नहीं है, ठीक है। इस आकाश में कितने स्टार्स हैं उनको तो आप अप्रॉक्स में काउंट करने के लिए पता है क्या करोगे आप, उसको उसके लिए आपको साइंटिफिक नोटेशन पढ़ना पड़ेगा, जो कि आप क्लास इलेवेंथ तक जाके पढ़ोगे। एक बार एट्थ में पढ़ोगे, नाइन टेंथ में भी थोड़ा थोड़ा पढ़ोगे, फिर क्लास इलेवेंथ में, मतलब अभी तो आपको हमने टेन करोड़ तक सिखाया हुआ है यहाँ पर, टेन करोड़ तक है ना, टेन करोड़ तक सिखाया ना यहाँ पर। अब इससे भी बड़े नंबर होते हैं, ठीक है। आसमान में जो आपके स्काई होंगे, आपकी नॉलेज के लिए मैं बता दूँ, वहाँ पर कुछ इस तरीके से काउंट किया जाएगा, 2.3 point three into ten the power thirty four. तो अब ये सब क्या होता है हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन एक बात बता रहा हूँ, इसमें जब आप डिजिट्स निकालोगे तो सिक्स डिजिट से मोर ही आएगी। और वैसे भी आपको पता है, अभी आप क्लास सिक्स के स्टूडेंट्स हो, तो भैया स्काई में जो स्टार्स होते हैं उनमें जो <laughs> अगर काउंटिंग करी जाए, वैसे तो करना पॉसिबल नहीं है, करेंगे तो एक प्रोबेबिलिटी के हिसाब से किया जाता है। क्लास इलेवेंथ में वो सब चीज़ें आप देखोगे तो वहाँ साइंटिफिक नोटेशन में लिखते हैं, वहाँ बहुत बड़े बड़े नंबर होते हैं, तो ऑब्वियसली सिक्स डिजिट से ज्यादा ही नंबर वहाँ पर होते होंगे, ठीक। Now number of cars in India, ठीक है ना। अब सीधी सी बात है भाई, इंडिया में आपको पता है नियर अबाउट 120 करोड़ के अप्रॉक्स, ऊपर 140 करोड़ के आसपास पॉपुलेशन है। अब सोचिए बहुत सारे लोगों के पास कार्स हैं तो करोड़ में कार होंगी, और अगर करोड़ में होंगी कार्स तो आप कहाँ तक जाओगे, यहाँ से आ जाइए, ones digit, tens digit, hundred, ten hundred thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore में कार्स होंगी। सोचिए, बल्कि टेन करोड़ में कार होंगी यहाँ पर इंडिया में, करेक्ट। तो यहाँ पर टोटल देखिए नाइन डिजिट्स में, एट डिजिट्स में कार हो सकती हैं, ठीक है। Now number of trees in India, obviously, ठीक है, हमारे पास यहाँ इंडिया में बहुत सारे ट्रीज हैं, करोड़ों की संख्या में यहाँ पर ट्रीज हैं, तो यहाँ पर भी सिक्स डिजिट से मोर ट्रीज होंगे।
मतलब जो भी ट्रीज के नंबर हैं उसमें सिक्स डिजिट से ज़्यादा नंबर होंगे। Number of mobiles, mobile phone जो आप यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर, ठीक है, तो नंबर ऑफ मोबाइल्स भी जो है इंडिया में बहुत सारे हैं। नेक्स्ट से आप कुछ भी एग्जांपल लिख सकते हो, number of cars in Delhi, ठीक है, और total number of students in a city, किसी शहर में जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उनकी जो संख्या है, या किसी शहर में ना बोल के अगर आप, हाँ बोल सकते हो आप, यस बोल सकते हो, या किसी, किसी स्टेट में कर दीजिए, किसी स्टेट में, ठीक है, किसी राज्य में जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स की संख्या, वो कोई भी स्टूडेंट हो, ग्रेजुएशन का स्टूडेंट हो, वो आपका क्लास सिक्स का स्टूडेंट हो, ठीक है, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो होंगे यहाँ पर उनकी संख्या बहुत ज़्यादा होगी ऑब्वियसली, उनकी जो संख्या होगी मेरे ख्याल से टेन लैक्स में तो होगी पक्का, किसी भी राज्य में जो स्टूडेंट्स की संख्या होगी टेन लाख। अब आप देख लो भाई, CBSE में जो बच्चे एग्जाम देते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन, मेरे ख्याल से ट्वेंटी लाख स्टूडेंट के आसपास देता है, तो ट्वेंटी लाख कहाँ बैठेगा आके, लाख वाले ग्रुप में बैठेगा, तो one two three four five six seven digit हो गई, ये लीजिए, क्या दिक्कत है ना। इसी तरीके से उत्तर प्रदेश में जो यूपी बोर्ड के छात्र, यूपी बोर्ड के छात्र और छात्राएँ स्टूडेंट्स जो एग्जाम देते हैं, वो भी करीब तीस लाख बीस लाख की संख्या में यहाँ पर उत्तर प्रदेश में एग्जाम बच्चे क्लास टेंथ का देते हैं, तो क्लास टेंथ के ही इतने बच्चे हो गए, तो आप चेक कर लो, ठीक है। तो आप लिख सकते हो number of students in a state, ये भी लिख सकते हो। The number of children in India, obviously Bharat देश में जो बच्चों की संख्या है ऑब्वियसली करोड़ में होगी, तो यहाँ सिक्स से ज्यादा डिजिट्स होंगे। नाउ नेक्स्ट है, अब ये एग्जांपल मैंने आपको पीछे समझाया था, number of grains in a large sack, एक बड़ा सा थैला ले लिया है, ठीक है, full of wheat, full of wheat, गेहूँ से भरा हुआ एक बड़ा सा थैला। अब बड़ा सा थैला मान लो दस किलोग्राम का थैला है, तो आपको मैंने कैलकुलेशन पीछे करके दिखाई थी ना, याद है, एक किलोग्राम में लगभग ट्वेंटी टू थाउजेंड ग्रेन्स होते हैं, है ना। एग्जाम्पल आपको मैंने पढ़ के आया हो ना मेरी क्लास पीछे, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था, ठीक है, कि अगर सैक छोटा है तो फाइव डिजिट का नंबर, सैक अगर बड़ा है तो सिक्स डिजिट का नंबर, अब सिक्स से ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है। अगर हमारे पास यहाँ पर जो सैक है, सैक का मतलब थैला, अगर थैला बहुत बड़ा है, अगर थैला बहुत बड़ा है, इसलिए अगर आप ध्यान से चेक करोगे तो मैंने यहाँ क्या लिखा हुआ है, मैंने यहाँ लिखा है large, large sack full of wheat, बड़ा सा थैला है, बहुत बड़ा सा थैला है, तो उसमें जो नंबर ऑफ वीट, गेहूँ के जो दाने होंगे उनकी जो संख्या होगी वो लाखों में होगी, करोड़ में भी हो सकती है अगर बहुत बड़ा थैला है तो, ठीक। तो वहाँ पर सिक्स या सिक्स से ज्यादा डिजिट्स आपको मिलेंगे, ठीक है ना।